नमस्कार दोस्तों, रुद्राक्ष पहन लेने से कुंडली के प्रेडिक्शन में क्या अंतर आता है, कौन से ग्रह मजबूत हो जाते हैं, कौन से ग्रह कमजोर हो जाते हैं, कौन से ग्रह डीएक्टिवेट या फिर एक्टिवेट हो जाते हैं, कौन से नक्षत्र आपको अच्छा फल देने लगते हैं और रुद्राक्ष पहन लेने से क्या आपके भाग्य में प्रगति हो जाती है। कई तरह से इस सवाल को मुझसे किया जाता है। रुद्राक्ष को लेकर के खासतौर पर यह सवाल किया जाता है। रुद्राक्ष मेरे मुझसे कुंडली में पूछा जाता है कि रुद्राक्ष सर हम पहन सकते हैं या फिर नहीं, आप ये कुंडली देख करके बताएं। तो मेरा सीधे सीधे तौर पर यह कहना होता है कि कुंडली के जो प्रेडिक्शंस हैं या फिर जो प्लानिटरी पोजीशंस हैं या फिर जो प्लैनेट्स हैं, जो ग्रह हैं या जो नक्षत्र हैं, इन्हें देख करके रुद्राक्ष नहीं पहना जाता। जो कुंडली के प्रेडिक्शंस हैं इनका रुद्राक्ष पहनने से कोई लेना देना ही नहीं है। ज्योतिष का ज्योतिष का मतलब ऑब्वियसली कुंडली प्रेडिक्शन या फलादेश की मैं बात कर रहा हूं, इनका रुद्राक्ष से कोई लेना देना ही नहीं है। रुद्राक्ष का लेना देना जो है वो धर्म से है। धर्म की एक शाखा है ज्योतिष, लेकिन ओवरऑल धर्म से रुद्राक्ष का लेना देना है। तो रुद्राक्ष आप जब भी पहनते हैं तो आपकी कुंडली में कौन से ग्रह कहां बैठे हैं, कौन सी महादशा आपको चल रही है, लग्न कुंडली, सूक्ष्म कुंडली या दूसरी कुंडलियां कैसी है, इसका कोई मतलब नहीं पड़ेगा। आपको रुद्राक्ष पहनना चाहिए। देखिए, रुद्राक्ष आप बिना कुंडली देखे पहन सकते हैं। रुद्राक्ष पहनना एक सामान्य बात है, बिना कुंडली देखे आप रुद्राक्ष पहन सकते हैं। ऑब्वियसली रुद्राक्ष कई प्रकार के होते हैं, एक मुखी, पंचमुखी वगैरह वगैरह, जिस पर मैं और डिटेल्ड वीडियो आपको बना करके दूंगा। लेकिन रुद्राक्ष हम सभी पहन सकते हैं, बिना कुंडली देखे पहन सकते हैं। इस बात को आप जो है समझिए कि बिना कुंडली देखे पहन सकते हैं। और सबसे पहले तो ये समझिए कि रुद्राक्ष है क्या। तो रुद्र अक्ष, इन दो शब्दों से मिला रुद्राक्ष। रुद्र यानी हम भगवान शिव शंकर जो है उन्हें रुद्र कहते हैं। तो रुद्र और अक्ष यानी आंसू, तो भगवान शिव शंकर के जो आंसू हैं वो रुद्राक्ष बन गए। अभी भगवान शिव शंकर के आंसू जो हैं उसे आप पहन सकते हैं, जिसमें कुंडली देखने की जरूरत नहीं। जब आप उन्हें हृदय में धारण करते हैं, कई लोग जो है ना भुजाओं में पहनते हैं, लेकिन अधिकतर जो महिमा है वो हृदय पर, मतलब गले में, नेकलेस जिसे हम कहते हैं, तो गले में पहनने की है महिमा। और जब आप उन्हें गले में धारण करते हैं तो मॉडर्न साइंस ने यह सिद्ध किया है, आधुनिक विज्ञान ने भी यह सिद्ध किया है कि जब आप उन्हें गले में या छाती के पास लगा करके रखते हैं दिन भर और हमेशा चौबीसों घंटे, तो हृदय संबंधी जो भी समस्याएं होती हैं, छाती संबंधी जो भी समस्याएं होती हैं, क्या हो सकती है, हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल या फिर एलर्जी का प्रॉब्लम, कफ का प्रॉब्लम, बहुत सारी छाती संबंधी या हृदय संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। उन सारी छाती या हृदय संबंधी समस्याओं को ये रुद्राक्ष जो है वो हर लेता है। रुद्राक्ष जो है, चूंकि रुद्र या भगवान शिव शंकर क्या है, भगवान शिव शंकर वैराग्य के भी प्रतीक हैं। भगवान शिव शंकर वैराग्य को रिप्रेजेंट करते हैं। तो रुद्राक्ष आप में एक वैराग्य भावना देता है जो कि बहुत जरूरी है। हमेशा ही मोह में फंसे रहना, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, ये सारी चीजें जो हैं ऑब्वियसली कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा टेंशन भी देती है, तनाव भी देती है, एंजाइटी भी देती है। जब आपके अंदर एक वैराग्य होता है तब आप टेंशन, एंजाइटी, डिप्रेशन से निकल पाते हैं। जिस व्यक्ति के अंदर वैराग्य है वो कभी डिप्रेशन, एंजाइटी या चिंता में नहीं जाएगा। वैराग्य का मेरा मतलब ये नहीं है कि सब कुछ छोड़ छाड़ करके हम हिमालय पर चले गए, नहीं। वैराग्य का मतलब ये भी है कि कुछ हद तक वैराग्य होना चाहिए जिससे कि हम एंजाइटी, डिप्रेशन या चिंता में न फंसे। तो रुद्राक्ष जो है वो ये देता है हमें। चूंकि एंजाइटी, चिंता, डिप्रेशन या फिजूल के विचार जो है हमारे दिमाग में नहीं चलेंगे तो साइकोलॉजिकली हम खुश रहेंगे। अब देखिए, आपके पास जितना आना है आएगा तो उतना ही। मतलब रुद्राक्ष पहनने से ऐसा नहीं है कि आपके पास सौ रुपये आना था तो अब दो सौ आने लग जाएगा। जिसके पास दो सौ आना है उसके पास दो सौ आएगा, जिसके पास सौ आना है उसके पास सौ आएगा। लेकिन अपनी अपनी स्थितियों में खुश रहेंगे, मानसिक तौर पर खुश रहेंगे, शारीरिक तौर पर खुश रहेंगे, तो खास तौर पर रुद्राक्ष जो है वो शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा करता है, उसका भला करता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें। इसके लिए रुद्राक्ष पहनने के लिए कुंडली देखने की, कुंडली का विवेचन करवाने की कोई खास जरूरत नहीं है आपको। आप कोई भी हैं रुद्राक्ष आप पहन सकते हैं। खास तौर पर गले में पहनेंगे जो छाती से, हृदय से टच करता है, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आप स्त्री हैं, आप पुरुष हैं, कोई इसका फर्क नहीं पड़ता है, रुद्राक्ष आप सभी पहन सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, कई लोग जो हैं वो कुंडली के आधार पर मुझसे पूछते हैं रुद्राक्ष पहनने की महिमा और किस ग्रह के आधार पर पहने ना पहने, हमारा ग्रह शुक्र यहाँ बैठा है, मंगल यहाँ बैठा है, तो पहने क्या। सीधे सीधे तौर पर यहाँ पर मुझे बताना था कि कुंडली के आधार पर रुद्राक्ष नहीं पहनना है, आप किस भी तरह से आप रुद्राक्ष पहन सकते हैं बिना कुंडली देखे। बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले वीडियोज में, आने वाले एपिसोड्स में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आज के इस वीडियो में आपसे विदा चाहूंगा। नमस्कार।